गुड मॉर्निंग दोस्तों, हमारे एएम एजुकेशन में मैं मनोज कुमार आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आपको पता है कि कल हमने परसेंट में परीक्षाओं पर संबंधित लेक्चर दिया था और आज उसका हम जो शेष जो लेक्चर है आज उसको कवर करेंगे। तो बच्चों, इससे पहले हमारे चैनल को subscribe करें, शेयर करें और लाइक कर लें और बेल आइकन को दबा लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिल जाए। तो आइए बच्चों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चनों की तरफ। तो क्वेश्चन आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी विद्यार्थी ने विज्ञान के विषय में 300 में से 32% अंक अर्जित किए, वह भाषा के 200 अंक वाले प्रश्न पत्रों में कितने अंक अर्जित करे ताकि उसके कुल मिलाकर 40% अंक हो जाएं। तो बच्चों, हम देखेंगे, आपको पता लग रहा है कि विज्ञान में कितने अंक अर्जित किए हैं। तो बच्चों, विज्ञान में जो अंक अर्जित किए हैं वो 300 में से उसने 32% अंक अर्जित किया गया है। तो बत्तीस तीन सौ में से जैसे बत्तीस परसेंट आप बच्चों निकालोगे तो आपका कितना हो जाएगा, 96। कितना हो जाएगा, 96, तीन दूनी छः, तीन त्रिका नौ। क्लियर हुआ। दूसरी बात कर रहा है कि भाषा, भाषा में कितने अंक हैं, भाषा जो सब्जेक्ट है उसमें है 200 में से कितने अंक अर्जित किए गए बच्चों, ये हमको बिल्कुल पता, कितने परसेंट अंक अर्जित किए ये हमें बिल्कुल पता नहीं है। लेकिन अगर आप टोटल देखोगे, कुल की बोला है उसने कि कुल में से कितने, कुल 200 आपके पास ये हैं, सॉरी 300 आपके ये हैं, 200 आपके ये हैं, टोटल कितने हो जाएंगे 500। तो 500 में से उसने 40% अंक अर्जित किया गया है। तो 500 में से 40% आप अंक अर्जित करोगे तो बच्चों आप देखोगे कितने हो जाएंगे, पाँच छक्के तीस हासिल तीन, पाँच चौको बीस और तीन तेईस, कितने हो गए 230 नंबर अंक। टोटल उसने 500, टोटल जो पूर्णांक 500 है उसमें से 230 अंक अर्जित किए गए हैं और विज्ञान में उसने 96 अर्जित किए गए हैं। तो आपको पता लग रहा है बच्चों कि जैसे ही इसमें से माइनस करोगे तो 10 में से 6 गया तो 3 बच गया, क्लियर हुआ, सॉरी 10 में से 6 गया तो 4 बचा, 12 में से 9 गया तो 3 बचा और 1। कितने अंक अर्जित किए गए भाषा में से उसने कितने अंक अर्जित किए गए, तो आपको पता लग रहा है बच्चों कि भाषा में से उसने 134 अंक अर्जित किए गए। क्लियर। 100 का पूर्णांक होता है, जैसे ही आप इसे 2 से काटोगे तो 100 पे आप देखोगे बच्चों दो छक्के बारह, दो सत्ते चौदह, कितने परसेंट अंक अर्जित कर लिए हैं, तो आपको पता लगा बच्चों 100 अंक, 100, क्योंकि टोटल पूर्णांक 100 का होगा, 100% पे उसने कितनी परसेंट प्राप्त किया है, तो उसने भाषा में 67% अंक प्राप्त किया गया है।
अगर बच्चों आपको अगर मज़ा आ रहा है तो जल्दी से लाइक कर दीजिए और इसी तरह से हम आगे सवालों को कवर करते हैं। तो बच्चों अगर आपको मुझे दोबारा अगर वीडियो देखना है तो पॉज करके दोबारा देखिए, मुझे दोबारा समझाने से कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि आप वीडियो का मतलब ही यही है कि आप कई बार उसको देख सकते हो। क्लियर हुआ? चलिए अगला हम क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन नंबर, किसी परीक्षा में 1000 लड़के और 800 लड़कियां हैं। किसी परीक्षा में 1000 लड़के और 800 लड़कियां हैं। लड़कों में से 60% तथा लड़कियों में से 50% परीक्षार्थी उत्तीर्ण हुए। लड़कों में से कितने हुए? 60% और लड़कियों में से कितने हुए? 50% परीक्षार्थी उत्तीर्ण हुए। जो परीक्षार्थी पर, जो परीक्षार्थी अनुत्तीर्ण हुए हैं उनका हमें परसेंट ज्ञात करना है। तो बच्चों देखेंगे बॉयज़ कितने हैं 1000 और गर्ल्स कितनी है 800। आपने देखा बच्चों जो बॉयज़ हैं और गर्ल्स हैं, एक तरफ आपने बॉयज़ लिखा और एक तरफ आपने गर्ल्स लिखा। बॉयज़ कितने हैं 1000 और गर्ल्स कितने हैं 800। यहां आपने देखा, क्लियर हुआ, बॉयज़ कितने हैं 1000 और गर्ल्स कितने 800। फिर उसने ये बोला है कि लड़कों में 60% उत्तीर्ण हुए हैं, तो जब हम इसका 60% निकालेंगे तो कितना हो जाएगा 600। इसका जैसे ही आप 60% निकालोगे बच्चों तो कितना हो जाएगा 600। तो 600 तो लड़के पास हुए हैं। दूसरी बात 50% लड़कियां उत्तीर्ण हुई हैं, तो 800 का 50% कितना हो जाएगा बच्चों 400। तो 400 लड़कियां उत्तीर्ण हुई हैं। टोटल आपके कितने उत्तीर्ण हुए हैं? टोटल आपने देखा यहां से 600 और यहां पर 400, टोटल 1000 उत्तीर्ण हुए हैं। लेकिन अगर हम ये देखेंगे ये तो क्वालिफाइंग किया है, क्लियर हुआ, क्वालिफाइंग किया है। लेकिन मैं आपको एक तरीका और बता के चलूंगा, ये तो उत्तीर्ण हुए हैं तो अनुत्तीर्ण कितने हुए होंगे, है ना, अनुत्तीर्ण कितने हुए होंगे। या फिर आप ऐसा कर सकते हो कि अगर 60% लड़के उत्तीर्ण हुए हैं तो 40% क्या हुए होंगे, अनुत्तीर्ण हुए होंगे, फेल हुए होंगे। तो सीधा सीधा आप 400 निकाल लो कि ये फेल हुए हैं, ये हमारे अनुत्तीर्ण हुए, ठीक है, आप ऐसे निकाल सकते हो, सबसे आसान तरीका है। दूसरा, अगर 50% फेल हुए हैं तो 50% ही पास हुए होंगे, तो 400 यहां से। अब आपने देखा बच्चों कि 400 400 कितना हो गया 800, 800 लड़के फेल हो गए, अनुत्तीर्ण हो गए हैं। अब देखेंगे टोटल परीक्षा में कितने बैठे थे 1800। कितने बैठे थे 1800। 1800 में से कितने परसेंट, कितने बच्चे पास हुए हैं 800 लड़के पास हुए। तो हम परसेंट निकालना है, अनुत्तीर्ण प्रतिशत का परसेंट निकालना है बच्चों। तो आपको क्या करना है, जितने भी क्वालिफाई हुए हैं या फेल हुए हैं और जितने भी हमारे पास टोटल हैं, आप इसका 100% आप निकाल दोगे। जैसे ही आपने बच्चों 100% निकाला, दो जीरो से दो जीरो खत्म खत्म हो गया, 9, और यहाँ से आपने जैसे डिवाइड किया तो कितना 400 बार चला गया, ठीक है। और जैसे ही आप डिवाइड करोगे तो नौ चौक छत्तीस, ठीक है, नौ चौक छत्तीस, तो यहाँ से इतना परसेंट, तो चवालीस सही चार बटे नौ परसेंट विद्यार्थी क्या हो जाएंगे आपके, अनुत्तीर्ण हो जाएंगे। यहाँ आपको समझ में आ गया होगा, क्लियर हो गया। चलिए बच्चों, तो अगला क्वेश्चन है, एक परीक्षा में 1100 लड़के तथा 900 लड़कियों ने भाग लिया। सेम बिल्कुल सेम बिल्कुल सेम सेम क्वेश्चन है, इसमें आपको कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है। तो आगे देखेंगे, एक परीक्षा में 1100 लड़के तथा 900 लड़क-, लड़कियों ने भाग लिया, उनमें 50% लड़के तथा 40% लड़कियों ने भाग लिया। 50% लड़के और 40% लड़कियों ने भाग लिया जो उत्तीर्ण हो गई। तो अनुत्तीर्ण परीक्षार्थियों का प्रतिशत कितना होगा? तो आइए बच्चों हम जानते हैं कि वॉइस कितने हैं। सेम क्वेश्चन है, अगर आपको समझ में आ रहा है तो मेरे साथ साथ जल्दी से करिए। वॉइस कितने हैं? 1100। तो बच्चों यहाँ पर आपने देखा वॉइस कितने हैं 1100 और गर्ल्स कितनी है 900। वॉइस 1100 और गर्ल्स कितनी है 900। अब उसमें 50% लड़के उत्तीर्ण हुए हैं और 40% लड़कियां उत्तीर्ण हुई हैं। तो जायज़ सी बात है बच्चों कि अगर 50% लड़के उत्तीर्ण हुए हैं तो अनुत्तीर्ण भी कितने हुए होंगे, फेल भी कितने हुए 50%। तो आप तुरंत ही इसे आधा कर दोगे, 50% का आधा होता है, इसका मतलब 550। क्लियर हुआ? 550% कैसे हो गए, फेल हो गए और 550% ही अनुत्तीर्ण हुए। ठीक है, आगे दूसरा क्या बोला है, 40% लड़कियां हैं वो उत्तीर्ण हुई हैं, 40% लड़कियों ने इसमें भाग लिया है, मतलब 40% लड़कियां उत्तीर्ण हुई हैं। तो कितनी परसेंट लड़कियों ने, अ, अनुत्तीर्ण रही होंगी, 60%, या इन्होंने 60% ने इसमें भाग नहीं लिया होगा। तो जैसे ही इसका बच्चों 60% निकालेंगे तो नौ छक्के चौवन, पाँच सौ चालीस। तो आपने देखा कि 550 बॉयज़ हैं जिन्होंने भाग नहीं लिया और 540 गर्ल्स हैं इन्होंने भाग नहीं लिया है। टोटल हम देखेंगे बच्चों कितना हो रहा है, 1090। और अगर यहाँ पर हम देखेंगे कि टोटल थे कितने, तो यहाँ पर देखोगे आप 2000, ग्यारह सौ नौ सौ कितना हो गया 2000, और ये कितनी है 1090। तो आप बच्चों आराम से परसेंट निकाल सकते हो। परसेंट निकालने के लिए आपको जितने भी बच्चे नहीं इन्होंने भा-, भाग नहीं लिया है परीक्षा में, और 2000 टोटल में से, और तुरंत ही इसका परसेंट आप जैसे ही करोगे तो आपको परसेंट आपको भाग न लेने वाले उनका परसेंट मिल जाएगा। दो जीरो से दो जीरो खत्म, एक से एक खत्म, दो पंजे सात, दो चौक आठ और दो पंजे दस, तो आप कितना परसेंट हो जाएगा 54%। क्लियर समझ में आ गया? ठीक है, तो अगला, चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगर आपको ज़्यादा ज़्यादा समझना है तो बच्चों बार बार हमारी वीडियो देखिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
समझ में आ रहा है तो बच्चों जल्दी से जल्दी लाइक कर दीजिए और शेयर जरूर कर दीजिए, आग लगा दीजिए यूट्यूब पर। जिस तरह से अगर आप जैसे जैसे ज़्यादा लाइक करोगे, सब्सक्राइब करोगे, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के पास वीडियो को शेयर करोगे तो बच्चों मुझे भी बहुत मज़ा आएगा और मैं भी, मुझे मोटिवेशन मिलेगा और मैं जल्दी से जल्दी सवालों को करता रहूँगा और आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश करूँगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक परीक्षा में 40, 50 तथा 60 छात्रों वाले तीन समूहों ने भाग लिया और उसमें उनका उत्तीर्णता प्रतिशत क्रमशः 100%, 90% तथा 80% था। यदि समूह के कुल छात्रों का उत्तीर्ण प्रतिशत कितना था, तो वो ये कह रहा है, तो आप ये बताइए कि उस समूह के कुल छात्रों का उत्तीर्ण प्रतिशत कितना था, कि कितने परसेंट बच्चे वहां पर पास उत्तीर्ण हुए। तो देखिए यहाँ पर क्या है, तीन ग्रुप हैं। ग्रुप फर्स्ट, यहाँ देखोगे एक ग्रुप फर्स्ट, दूसरा ग्रुप सेकंड और तीसरा ग्रुप थर्ड। तीन ग्रुप है बच्चों। एक ग्रुप में 40 बच्चों ने 40 बच्चे हैं, दूसरे ग्रुप में 50 बच्चे हैं और तीसरे ग्रुप में 60 बच्चे। यहाँ क्लियर समझ में आ गया। तीन ग्रुप हैं, तीन समूह हैं, जिनमें से एक में 40, दूसरे में 50, तीसरे में 60 हैं। इसने क्या बोला है कि पहले उसने उत्तीर्णांक का जो प्रतिशत है वो कितना है। तो देखिए पहले टोटल उसने एक में तो 100% उसने उत्तीर्ण सौ परसेंट उत्तीर्ण उत्तीर्ण किया है, तो 40 के 40 ने उत्तीर्ण कर लिया, 100% का मतलब टोटल। ठीक है, दूसरे में कितना उत्तीर्ण किया है, 90%। तो जैसे ही आप इसका 90% निकालोगे तो कितना हो जाएगा, 45। तो यहाँ पर 45 लोगों ने क्वालिफाइंग उत्तीर्ण किया है। तीसरा बच्चों हम देखेंगे, तीसरा 80%, तो 80% 48 हो गया। कितना हो गया, जैसे इसका 80 पर दो जीरो से खत्म, आठ छक्के अड़तालीस, अड़तालीस। टोटल हम बच्चों देखेंगे कि कितने लोगों ने उत्तीर्ण किया है। तो आपने देखा आठ और पाँच तेरह की तीन हासिल एक, चार चार बारह, बारह और एक तेरह, क्लियर हुआ, ठीक है, तेरह हो गया। और यहाँ पर टोटल हम देखेंगे बच्चों कितना हो रहा है, डेढ़ सौ। टोटल कितना हो रहा है, डेढ़ सौ, क्लियर हुआ। तो फिर हम देखेंगे उत्तीर्ण प्रतिशत जैसे निकालेंगे 133 बटे एक सौ पचास और 100 परसेंट। परसेंट निकालने के लिए आपको 100 परसेंट का मल्टीप्लाई करना पड़ता है, तो पाँच से ये दो बार और पाँच से तीन बार, क्लियर कट गया ये। दो तीन छः, दो तीन छः, दो एक दो, और जैसे डिवाइड करोगे तो दो अट्ठे चौबीस, फिर दो अट्ठे चौबीस, तो यहाँ से कितना बचेगा, इतना। तो आपका जो आंसर हो जाएगा वो अट्ठासी सही दो बटे तीन परसेंट क्लियर हो जाएगा। समझ में आ गया? तो आपको मुझे दोबारा बताने की कोई ज़रूरत नहीं, आप वीडियो को बार बार पे देख सकते हो। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज हम परीक्षा का पूरा अच्छे से अच्छे सवाल लेके चल रहे हैं, आज ये पूरा खत्म करा देंगे बच्चों। कल हमारी जो क्लास रहेगी वो रहेगी इलेक्शन से संबंधित सवाल, चुनाव से संबंधित जितने भी सवाल हैं उनकी क्लास रहेगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Question number five, question number five क्या कहता है? एक क्लास में दो सेक्शन हैं, एक क्लास में दो सेक्शन हैं जिनमें 20 30 विद्यार्थी हैं, एक में 20 हैं और दूसरे में 30 विद्यार्थी हैं। इन सेक्शनों में उत्तीर्ण परीक्षार्थियों का प्रतिशत क्रमशः 80% और 80% है, 80% सॉरी 80% और 60% है। तो पूरी क्लास में उत्तीर्ण विद्यार्थियों का प्रतिशत कितना है? बिल्कुल सेम ऐसा ही क्वेश्चन है। तो देखिए बच्चों, दो क्लास है, एक क्लास फर्स्ट और दूसरी क्लास सेकंड, ठीक है। एक क्लास में कितने बच्चे बैठे हुए हैं? एक क्लास फर्स्ट, दूसरी सेकंड। एक क्लास में 20 बच्चे बैठे हैं और दूसरी क्लास में 30 बच्चे बैठे हैं। क्लियर समझ में आ रहा है? एक में 20 बच्चे बैठे हैं, एक में 30 बच्चे बैठे हैं। एक में पहली क्लास में क्रम से उसने 80% उत्तीर्ण किया है, तो जैसे ही आप 80% करोगे तो 16 बच्चों ने उत्तीर्ण कर लिया है। क्लियर हुआ? दो जीरो खत्म कर लो, आठ दूनी सोलह, जो बिल्कुल जीरो है वो इस तरह से हल कर सकते हैं, बाकी तो सब बच्चे जानते ही हैं। और 60% करेंगे तो कितना हो जाएगा? 18। इसका 60% जैसे ही आप निकालोगे तो कितना हो जाएगा? 18। तो टोटल बच्चों हमने देखा कि यहाँ आप देख लीजिए, यहाँ पर कितना है आपका 50। टोटल दोनों सेक्शन में कितने बच्चे बैठे थे? 50। और कितने बच्चों ने उत्तीर्ण किया है? 14 की 4 हासिल 1, 34 बच्चों ने उत्तीर्ण किया है। क्लियर हुआ? अब आपको क्या निकालना है? परसेंट निकालना है। तो आप ये देख लीजिए कि 50% में कितना है? 34, तो 100% पे कितना हो जाएगा? क्लियर? तो कितना हो गया? अड़सठ। तो अड़सठ परसेंट विद्यार्थियों ने परीक्षा में पास किया। क्लियर हुआ? समझ में आया? क्योंकि 50 पे कितना होता है? 34, तो 100% पे कितना हो गया? अड़सठ। तो अड़सठ परसेंट विद्यार्थी परीक्षा में पास हुए। समझ में आ गया होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक बेहतरीन सवाल है, जबरदस्त सवाल है, उसको भी देख के चलते हैं। नेक्स्ट सवाल, एक परीक्षा में ए को बी की अपेक्षा 25% अधिक अंक मिले और बी को सी की अपेक्षा 10% कम अंक मिले तथा सी को डी की अपेक्षा 25% अधिक अंक मिले। यदि डी को 500 में से 320 अंक मिले हों तो ए को कितने अंक मिले? देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है बच्चों। यहां पर तीन चार लोग हैं, एक तो ए है, दूसरा बी है, तीसरा सी है, चौथा डी है। चार लोग हैं बच्चों। यहां पर हम देखेंगे तो सबसे पहले हम डी की तरफ से देखते हैं। ये कह रहा है सी को डी की अपेक्षा 25% कम अंक मिले। 25% कम अंक मिले हैं, इसका मतलब यह है सी, सी की अपेक्षा डी को 25% कम अंक मिले हैं, इसको 5 मिला होगा तो इसको 4 अंक मिला होगा। क्यों? क्योंकि 25% अंक बराबर होता है बच्चों एक बटे चार, और इसको ज़्यादा मिलेगा तो यहाँ 5 हो जाएगा, तो 5 और 4 हो जाएगा। क्लियर समझ में आया? दूसरा उसने बोला है कि बी को सी की अपेक्षा 10% कम अंक मिले।
ठीक है, दस परसेंट कम अंक मिले। इसका मतलब इसको दस मिला होगा तो इसको नौ मिला, क्योंकि कम मिला है। दस परसेंट, दस का दस परसेंट कितना हो गया, नौ, कम तो नौ हो गया, तो इसको नौ मिला है। तीसरा क्या कह रहा है बच्चों कि ए को बी की अपेक्षा 25 परसेंट अधिक अंक मिले। इसको 25 परसेंट अधिक मिले हैं तो इसको चार मिला होगा तो इसको पाँच मिला होगा। क्लियर यहाँ तक समझ में आ गया? क्लियर समझ में आ गया है ना। चलिए आगे देखते हैं। आगे इसने क्या किया, अब आपको क्या करना है, इसको बिल्कुल इक्वल कर लेना है। जैसे ये दोनों इक्वल कर लो, इन दोनों को इक्वल कर लो, तो इसको 36 बनाना है, ठीक है, क्योंकि 18 से तो नहीं होगा। 36 बनाने के लिए नौ, इसमें कितना नौ का गुणा करें तो नौ पन्ना पैंतालीस हो जाएगा, ठीक है। इसमें नौ का गुणा करेंगे, ठीक है, और अब इसे तो 36 बनाने के लिए नौ का मल्टीप्लाई कर दिया। अब इसे 36 बनाने के लिए चार का मल्टीप्लाई करेंगे तो चार धारे चालीस, ये तो 36 हो गया। इसको कितना कर लिया, 40, ठीक है हुआ। अब ये 40 है तो इसको 40 बनाना है तो इसमें आठ का तो आठ, आठ चौके बत्तीस, इतना हो जाएगा। क्लियर समझ में आया? तो आपका रेशियो हो जाएगा पचास, छत्तीस, चालीस, बत्तीस, ठीक है। आपका रेशियो का टॉपिक कराएंगे, अगर आपको समझ में नहीं आया किस तरह से हम इनको इक्वल करते हैं, इन वैल्यू निकालते हैं, तो ये भी हमको बता देंगे आपको। तो यहाँ पर इसको डी को कितने मिले हैं, 500 में से 320 अंक मिले हैं बच्चों। तो 320 के लिए आप यहाँ बत्तीस दिख रहा है, यहाँ पर 10 का मल्टीप्लाई किया है। अब आपसे पूछा है कि ए को कितने अंक मिले हैं, तो आप 10 का यहाँ मल्टीप्लाई कर दीजिए तो कितने हो जाएंगे, 450 अंक। क्लियर समझ में आया? कितने हो जाएंगे, 450। इसी तरह से बी को कितने हो जाएंगे, 360। इसी तरह से ए सी को कितने हो जाएंगे, 400। समझ में आ गया? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। इसी तरह से बच्चों हम एक और क्वेश्चन लेके चलते हैं। अगर आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया है तो मेरे साथ साथ उसको करिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए उसका आंसर कि क्या होगा। एक क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क के लिए दूंगा, अगर आप उसे नहीं बताओगे तो कल, अगर नहीं कर पाओगे तो कल मैं उसका आंसर ज़रूर दूंगा। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं, बिल्कुल सेम इसी तरह से है। एक परीक्षा में जिसमें पूर्णांक 500 थे, इसमें भी पूर्णांक 500 और पहले वाले सवाल में भी 500 थे। ए को बी की अपेक्षा 10% कम अंक मिले, इसी में बी को सी की अपेक्षा 25% अधिक अंक मिले तथा सी को बी की अपेक्षा 20% कम अंक मिले। यदि ए को 360 अंक मिले हों तो डी को कुल कितने अंक मिले? तो यहां पर ए का अंक दे दिया 360। क्लियर हुआ? ए को कितना दे दिया, 360। तो बच्चों देखेंगे यहां पर हमने एक ए रख लिया, दूसरा बी रख लिया, तीसरा सी रख लिया और चौथा हमने डी रख लिया। क्लियर समझ आया? ये रखने के बाद में अब ए को कितना मिला है, बहुत ही नॉर्मल तरीके से हम देखेंगे, वो आप बहुत ही आसानी तरीके से हल कर सकते हो। यहाँ पर कोई आपको रेशियो नहीं बनाना है क्योंकि ए को आपको पता है कि कितने अंक मिले हैं, 360 मिले हैं। क्लियर हुआ? ए को कितने मिले हैं, 360 अंक मिले। अब ये कह रहा है कि ए को बी की अपेक्षा 10% कम अंक मिले हैं, क्लियर हुआ? दस परसेंट कम अंक मिले हैं। चाहो तो आप ऐसे भी कर सकते हो, ए को दस परसेंट कम अंक मिले हैं, बी को अभी जो कराया था उसी तरह से कर सकते हो। हाँ, तो इसने बोला है कि सी को डी की अपेक्षा बीस परसेंट कम अंक मिले। बीस परसेंट कम अंक मिलने का मतलब ये होता है कि अगर इसको पाँच मिले हैं तो इसको चार अंक मिले होंगे। कितने मिले होंगे? इसको पाँच मिले हैं तो इसको चार अंक मिले होंगे, ठीक है। और बी को सी की अपेक्षा 25 परसेंट अधिक अंक मिले, इसको चार मिले होंगे तो इसको पाँच अंक मिले होंगे। क्लियर हुआ? तीसरा हम देखेंगे, ए को 10 परसेंट कम अंक मिले, अगर इसको 10 मिले होंगे तो इसको 9 मिले होंगे। यहाँ तक बिल्कुल क्लियर समझ में आया, ठीक है। अब आप देखोगे इसको बराबर करना है तो इसको बराबर करने के लिए 20 होना चाहिए, तो इसको 2 का गुणा कर दो तो 18 हो जाएगा। कितना हो जाएगा? 18। क्लियर हुआ? इसमें दो का गुणा कर दोगे तो 20 हो जाएगा। अब इसको 20 बनाने के लिए 4 का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तो चार चौक सोलह हो जाएगा। तो इस, इस ये 16 हो गया, इसको 16 बनाने के लिए 4 का मल्टीप्लाई कर दिए तो ये कितना हो जाएगा? 20 हो जाएगा। क्लियर हो रहा है? चाहो तो आप इसको काट सकते हो, ठीक है। दो से नौ बार कट गया, दो से दस बार कट गया, दो से कितना हो गया आठ बार, और दो से कितना बार हो गया। चाहो तो आप इस तरह से कर सकते हो। चलिए, जैसे ये तो नौ रख लीजिए, सीधा सीधा दस है, इसको दस बनाने के लिए दो का मल्टीप्लाई करना तो आठ हो जाएगा, इसमें आप दो का मल्टीप्लाई कर दिए तो ये दस हो जाएगा। यहाँ तक क्लियर हो गया, कर लिया आपने। अब उसने ये बोला है कि एक को 360 अंक मिले हैं, एक को कितने मिले हैं? 360 अंक मिले हैं। तो इसमें कितने का गुणा किया होगा? 40 का, ठीक है। तो आपसे पूछा कि डी को कितने अंक मिलेंगे, तो आप यहाँ पर सीधा सीधा 40 का मल्टीप्लाई कर दोगे तो कितना हो जाएगा? 400। तो डी को कितने मिल जाएंगे? टोटल 400 अंक। लेकिन वो परसेंट की पूछ रहा है कि डी को कितने परसेंट अंक मिले, तो डी का परसेंट अगर आपको निकालना है तो आपको पता है कि 400 मिले हैं और टोटल पूर्णांक हमारा 500 दिया है, तो सीधे सीधे इससे डिवाइड कर दिया पाँच अट्ठे चालीस, तो डी को 80% अंक मिला है। कितना मिला? डी को 80% अंक मिला है। क्लियर समझ में आ गया? तो ये आपको समझ में आ गया बच्चों, ठीक है, क्लियर। चलिए लास्ट सवाल देखते हैं हम। अगर आपको अच्छा लग रहा है बच्चों तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, तभी मुझे बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। शेयर करिए भाई, जल्दी से जल्दी करिए, मज़ा आ रहा है तो जल्दी से जल्दी शेयर कर दो भाई, जल्दी से जल्दी। कल हम इसका टॉपिक, जो Percentage का जो टॉपिक है इलेक्शन, उसके बाद में हम पॉपुलेशन वाला लेके चलेंगे, फिर मिक्सचर वाला, कुछ वस्तुएं खरीदने बेचने वाला कि इतनी परसेंट की कमी हो गई, इतनी परसेंट वृद्धि हो गई, उनको सवालों को भी लेके चलेंगे। आज हमारा ये लास्ट सवाल है बच्चों, देखते हैं ये क्या है। तो बहुत ही खतरनाक सवाल है, बहुत ही एग्जाम में कई बार आ चुका है और एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लिखिए, किसी परीक्षा के प्रश्न पत्र में पाँच प्रश्न थे, पाँच परसेंट ने सभी प्रश्न हल किए तथा पाँच परसेंट छात्रों ने एक भी प्रश्न हल नहीं किया। शेष के पच्चीस परसेंट छात्रों ने केवल एक प्रश्न पत्र हल किया तथा बीस परसेंट छात्र छात्रों ने चार प्रश्न पत्र हल किए, चार प्रश्न हल किए। यदि कुल के चौबीस सही एक बटे दो परसेंट छात्रों ने दो प्रश्न पत्र हल किए और 200 छात्रों ने तीन प्रश्न पत्र हल किए तो कुल कितने छात्र थे? ये हमारा आज का सवाल है। कमेंट बॉक्स में इसको हल करिए और अगर आपको नहीं समझ में आता है तो इसका सॉल्यूशन हम कल देंगे और आपसे उम्मीद करते हैं कि आपकी समझ में आ गया होगा। तो बच्चों, वीडियो कैसे लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और हम रेगुलर आपको एक सॉल्व करने के लिए क्वेश्चन देंगे, आप उसको हल करके बताओगे, नहीं आएगा तो हम वीडियो से पहले, लेक्चर से पहले उसको सॉल्व कराएंगे। तो बच्चों, आपको इजाज़त दे दीजिए और जल्दी से जल्दी अधिक से अधिक दोस्तों के पास भेजिए, शेयर करिए, जिससे मुझे भी मोटिवेशन मिले और मुझे बहुत मज़ा आए। ठीक है, तो नमस्कार दोस्तों, आज की क्लास यहीं समाप्त होती है। थैंक यू, नमस्कार।